ओम शांति। 17 जनवरी 2022 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se स्वमान लेंगे। मैं खुदाई खिदमतगार हूँ, खिदमत खुदा से जुदा नहीं, अर्थात सेवा के साथ बाप की याद भी हो, हर संकल्प बाप समान हो, उसे कहते हैं खुदाई खिदमतगार। इसके लिए विजन बनाएंगे। मैं लाइट का फरिश्ता, बाबा के हाथ में हाथ, पूरे विश्व का भ्रमण कर रहा हूँ। बाबा के साथ हर आत्मा को शांति और खुशी का अनुभव करा रहा हूँ। स्थूल में कर्म करते हुए अंदर से अव्यक्त होकर के व्यक्त में आएंगे तो अपनी स्थिति से और अपने कर्मों से दूसरों को सुख देंगे। Aaj ki Murli se विशेषता लेंगे। मैं ब्रह्मा बाप समान विश्व परिवर्तक हूँ। ब्रह्मा बाबा ने निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी इन संस्कारों को अपना नेचुरल नेचर बना लिया था। स्व में परिवर्तन करके ब्रह्मा बाबा विश्व परिवर्तन के निमित्त बने। तो आज हम इस विशेषता को अपने अंदर चेक करेंगे कि ब्रह्मा बाप समान मैं भी सदा ही समाधान स्वरूप, निवारण स्वरूप हूँ, सदा ही संपन्न अर्थात समर्थ हूँ। मेरे अंदर भी सर्व के प्रति शुभ भावनाएं, शुभ कामनाएं रहती हैं। अपनी पावरफुल स्थिति के द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करता हूँ। ये विशेषताएं विश्व परिवर्तक आत्माएं की मेरे अंदर कहाँ तक आई है और निराकारी स्थिति, निर्विकारी स्थिति, निरअहंकारी स्थिति का अभ्यास सारा दिन कितना करते हैं। Aaj ki Murli se धारणा का पॉइंट लेंगे, मुझे बाप समान बनना है। दूसरा लेंगे, मुरली सुननी है और सुनानी है। अपनी झोली ज्ञान रत्नों से भरपूर कर भविष्य के लिए राज्याधिकारी बनना है। बाप समान बनना अर्थात पवित्र बनना। इसके लिए बाबा ने कहा, देह देह के संबंधों को भूल, मुझे याद करना है, तब तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम मेरे पास आ जाएंगे। इसके लिए आज हम सारा दिन अटेंशन देंगे।
चैतन्य और चरित्र को देखने की। जैसे हम बाबा को याद करते हैं तो शिव बाबा को और ब्रह्मा बाबा के चरित्र को याद करते हैं, शिव बाबा से शक्ति लेते हैं। इसी तरह चलते फिरते हर आत्मा को देखना है और उसके गुणों पर ही हमारी दृष्टि रहे तो देह के संबंधों से और दुनिया के आकर्षणों से हम स्वतः ही मुक्त होते जाएंगे और आत्मा को बाबा की याद रहेगी। दूसरा है कि ज्ञान सुनना और सुनाना है और बुद्धि को ज्ञान रत्नों से भरपूर रखना है तो राजाई मिलेगी। इसके लिए बाबा ने कहा चक्र को याद करने से चक्रवर्ती राजा बनते हैं, क्योंकि बाबा सृष्टि चक्र के आदि मध्य अंत का ज्ञान देते हैं, जिससे हम माया के चक्र से मुक्त हो जाते हैं और जिससे हम देह और देह की दुनिया के चक्र के बंधन में नहीं बंधते, क्योंकि हम नॉलेजफुल होकर के हर कर्म करते हैं। हमारी बुद्धि विशाल हो जाती है, ज्ञान की धारणा हो जाती है। तो इस धारणा से हम सपूत बन करके बाबा के मददगार बनते हैं। तो धारणा मूर्त और श्रेष्ठ कर्म और सेवाधारी बनेंगे तो भविष्य के राज्य अधिकारी बनेंगे। तो कोई बात में मूंझना नहीं है, विशाल बुद्धि बनना है, पवित्र रहना है, तो ये सब धारणाएं स्वतः हो जाएंगी। तो इन बातों को Aaj ki Murli se धारणा में लेंगे। ओम शांति।